यूपी की जनपत चित्रकूर्ट में गैंग रेप का मामला सामने आया है यहाँ एक महिला ने चार लोगों पर बारी बारी गैंग रेप करने का आरोफ लगाया है एस भी कारियाल ले पहुँचे महिला ने बताया कि वह 28 अक्टूबर को अपने जीजा के साथ जा रही थी तवी रास्ते में चार बदमास आए और लोट पार्ट करने लगे जिसका उसके जीजा ने विरोध किया तो बदमासों ने तमंचे के बल पर उनके साथ मार बेट की और उसके बाद महिला ने जब इसका विरोध किया तो बदमासों ने उसे जाड़ियों में ले जाकर उसके साथ दुसकर्म के वारदात को अलजान दिया महिला का कहना है कि बदमासों ने दुसकर्म की वीडियो भी बनाई है महिला ने बताया कि बदमासों ने उसे धंगी दी है अगर किसी को बताया तो सचान से मार देंगी और उसकी वीडियो को वाइरल कर देंगी वही महिला का आरोप है कि वह कई दिनों तक न्याई के लिए चक्कर काटती रही जिसके बाद वह स्पी कारियार ले पहुंचे और न्याई की गौहार लगाई वही स्पी ने बताया कि बदमासो के शिनाप के आधार पर गिरफतारी की जा रही है अभी तक एक दो आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है और बाकी आरोपियों की तलाश चारी है कि ऐुपंए को पाकगद एको मार रहा था हमको भी क्या था फिर को माआ कर今天 पिलुक भाग्ति रहार हम दोनों I प holiness विजी में बना गेह एक है यह मत्त जाल ते लुपक जला गए कि थे करने ऊच्छां सब मार पातनीना चलिना पादा है वेडियो पनाइगा तो वीडियो के माझन से को फिर्षा मोजे हैं